वैसे तो हमारे देश में बहुत सारी MSMEs है, बहुत सारे ऐसे टॉय मैन्युफैक्चरर्स हैं, जैसे कि आपको पता होगा मुरादाबाद हो गया, राजस्थान हो गया, आंध्र प्रदेश में ऐसे बहुत सारे बड़े बड़े टॉय मैन्युफैक्चरर्स हैं जो कि टॉय मैन्युफैक्चर भी करते हैं और साथ में एक्सपोर्ट भी करते हैं। पर क्या आप लोगों को पता है कि आज से दो तीन साल पहले की बात करें तो India में जो 90 परसेंट टॉयज़ बिकते थे वो चाइनीज़ इंपोर्टेड टॉयज़ ही होते थे। बहुत चीप क्वालिटी का चाइनीज़ इंपोर्टेड टॉयज़ का दबदबा था इंडियन मार्केट में अब से दो तीन साल पहले की बात करें तो। टॉय मार्केट का जो टोटल रेवेन्यू जनरेशन है ना वो अराउंड टू बिलियन यूएसडी को टच करने वाला है बाई ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव। और ग्लोबल मार्केट की बात करें तो ये मार्केट जो है वो अराउंड हंड्रेड बिलियन डॉलर्स का है। टॉयज़ एक बहुत इंपॉर्टेंट गुड्स आप कह सकते हैं, क्योंकि जब भी कोई देश डेवलप करता है या डेवलपिंग होता है या वहाँ के उस देश के लोगों की इनकम बढ़ती है तो उस देश के जो बच्चे हैं ना उनकी तरफ बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है, उनकी न्यूट्रिशन पे, उनके खेलने कूदने पे, और उनके खेलने कूदने का बहुत बड़ा एक पार्ट होता है टॉयज़। टॉयज़ जो है, टॉयज़ का मार्केट जो है वो बहुत बड़ा बहुत बड़ा मार्केट है। बट इस मार्केट में अब तक का जो दबदबा रहा था वो था चाइना का। चाइना के जो चीप इंपोर्टेड गुड्स है, चीप इंपोर्टेड टॉयज़ है, वो सारे वर्ल्ड वाइड एक्सपोर्ट होता था। बट खुशी की बात यह है कि India में चाइनीज़ टॉयज़ का इंपोर्ट जो है वो गिर गिर के अराउंड 143 मिलियन यूएसडी पे आ चुका है, जो कि इससे पहले अराउंड 2018 में 371 मिलियंस का हुआ करता था, मिलियन यूएसडी का हुआ करता था। तो इस video में डिस्कस करेंगे कि क्या पूरा का पूरा सिनेरियो है, क्यों टॉयज़ का इंपोर्ट कम हुआ है, क्यों हम जो है अगले टॉय मैन्युफैक्चरर बन सकते हैं और चाइना को रिप्लेस कर सकते हैं वर्ल्ड वाइड। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपांकर और आप सभी देख रहे हैं tredpay, जहाँ पे हम बात करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड की और इंपोर्ट एक्सपोर्ट की। देखिए अभी रिसेंट टाइम से पता है क्या हुआ है, इंडियन गवर्नमेंट ने ना बहुत सारे ऐसे सेवरल स्टेप्स लिए हैं चाइना की जो ये टॉय डोमिनेंस है ना हमारे इंडियन मार्केट में, इसको कम करने के लिए। इसमें से बहुत तरह के स्कीम्स ऐसे हैं जो कि हमारे लोकल मैन्युफैक्चरर्स को सपोर्ट करने के लिए बहुत तरह की चीज़ें ऐसी की गई हैं ताकि जो ओवरऑल इंपोर्ट है उसी को किसी तरह कम किया जाए। देखिए जब भी कोई देश कम इंपोर्ट करता है ना तो उस देश की जो करेंसी की वैल्यू है ना वो थोड़ी सी ऊपर चली जाती है, क्योंकि हमारे देश से जो विदेशी मुद्रा है वो बाहर कम मात्रा में जाती है, जिसके चलते जो हमारा करेंसी है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा स्ट्रांग होता है। साथ ही साथ जो हमारे लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको भी बूस्ट मिलता है, क्योंकि उन, क्योंकि उनको जो है चाइना के चीप जो ये इंपोर्टेड टॉयज़ है ना इनके साथ कम्पीट नहीं करना पड़ता, तो उनको भी एक कहीं ना कहीं फेयर ग्राउंड मिलता है कंपटीशन को, अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को इंप्रूव करने में और लोगों तक ज़्यादा अपने माल को पहुंचाने में। लोकल मैन्युफैक्चरिंग की बात करते हुए चलो तो जब से सरकार ने इंपोर्ट को रोकना शुरू किया है, India में ही अराउंड आठ हज़ार नए MSMEs आए हैं टॉय मैन्युफैक्चरिंग के फील्ड में। और चाइनीज इंपोर्ट को कम करने के लिए जो सरकार ने सबसे बड़ा स्टेप लिया था वो था Quality Control और introduction of BIS. Quality control के बारे में मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो चाइनीज गुड्स हैं ये सिर्फ देखने में अच्छे होते हैं, क्वालिटी के मामले में बिल्कुल जीरो होते हैं। और रिसेंटली आप लोगों को बता दूं कि USA ने भी ऐसा एक कंसाइनमेंट चाइना का सीज़ किया था, जिसमें उन्होंने काफ़ी बड़ी कंसाइनमेंट थी जिसको चाइना USA ने सीज़ किया था। और आफ्टर टेस्टिंग ये पता लगा कि इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग में है बहुत सारे टॉक्सिक केमिकल्स यूज़ होते हैं, इंक्लूडिंग लेड, जो कि बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा जहरीला होता है, बहुत ज़्यादा उनके लिए ख़राब होता है, इवन कैंसरस एलिमेंट भी कहते हैं इसको। अगर इस एलिमेंट के कॉन्टैक्ट में लोग आते हैं ज़्यादा तो आपको फ्यूचर में कैंसर भी हो सकता है। तो Quality Control का इशू जो है बहुत टाइम से चाइना के गुड्स के साथ चल रहा है, चाइना के टॉयज़ के साथ चल रहा है।
इवन 2019 में हमारी जो quality quality council of India है उसने भी बताया था कि India में जो टोटल चाइनीज़ इंपोर्टेड टॉयज़ है उसमें से अराउंड 65% सेफ़ नहीं है बच्चों के लिए खेलने के लिए, क्योंकि उसमें जो चीज़ें यूज़ होती है बनाने के लिए वो बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है और उनको हमें किसी तरह अवॉइड करना चाहिए। ओवरऑल चाइनीज इंपोर्ट को रोकने के लिए इंडियन गवर्नमेंट ने सेवरल स्टेप्स लिए हैं within the within the boundary of WTO, क्योंकि डब्ल्यूटीओ के अगेंस्ट जाके हम लोग कोई भी स्टेप्स नहीं ले सकते, किसी भी आइटम को हम टोटली बैन नहीं कर सकते किसी भी देश से इंपोर्ट करना। तो जो सबसे बड़े स्टेप्स इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से लिए गए हैं वो है Quality Control को अप्लाई करना और BIS को अप्लाई करना। Quality Control देखिए, Quality Control का एक स्टैंडर्ड सेट किया गया है, साथ ही साथ BIS को भी अप्लाई किया गया है। BIS मैं आप लोगों को बता दूं ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स होता है और इसको लेने के लिए जो टोटल डॉक्यूमेंटेशन और टोटल प्रोसेस है वो काफ़ी लेंदी होता है, काफ़ी हैवी होता है और साथ ही साथ इसका जो खर्चा आता है वो भी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा होता है। तो इससे होता यह है कि छोटे मोटे जो टॉय इंपोर्टर्स हैं वो कहीं ना कहीं पहले ही खत्म हो जाते हैं। बहुत बहुत बड़े बड़े ट्रेडर्स जो हैं उन वो भी इस प्रोसेस को पैसा खर्च करके भी नहीं ले पाते, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट की ऑलरेडी इंस्ट्रक्शंस होती है इंटरनल टीम को कि ये जो जो BIS लाइसेंस है ये बहुत ही सिलेक्टेड मैन्युफैक्चरर्स को दिया जाएगा, जिससे कि फ्यूचर में हमारी जो टोटल इंपोर्ट है इस पर्टिकुलर आइटम की वो India में कम हो सके। इन वजह के चलते India में चाइनीज़ Toys import जो है वो काफ़ी हद तक कम हुआ है और साथ ही साथ लोकल MSMEs को प्रमोट करने के लिए सरकार कई तरह की स्कीम्स लेके आई, जिसमें से एक स्कीम था scheme of regeneration of traditional industries, जिसके जिसके अंतर्गत गवर्नमेंट ने क्लस्टर्स बनाए थे यूपी, हरियाणा, आपके आंध्र प्रदेश में और एक दो स्टेट्स में और तेईस तेईस सौ करोड़ के कुछ क्लस्टर्स बनाए हैं इन छोटे छोटे MSMEs को प्रमोट करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए।
India सिर्फ 33 मिलियन यूएसडी के टॉयज़ एक्सपोर्ट करता था 2010 में, जो कि बढ़ के 233 मिलियन का हो चुका था 2019 में ही। बट ग्लोबली हमारा एक्सपोर्ट शेयर अभी भी सिर्फ 0.5% का ही है।
बढ़ने की उम्मीद बहुत ज़्यादा जताई जा रही है। एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि ये जो टोटल टॉयज़ का एक्सपोर्ट है फ्रॉम India वो कहीं ना कहीं बढ़ने वाला है। मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं दोस्तों, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, India से जो टॉयज़ और जो Handicraft export होते हैं उनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है। यूएस और यूरोपियन मार्केट में उसको बहुत ज़्यादा प्रेफर किया जा रहा है। उन मार्केट्स को ऑलरेडी पता लग चुका है, यूएस और यूरोपियन की जो बड़ी बड़ी कंट्रीज़ हैं उनको पता लग चुका है जो चाइनीज़ गुड्स हैं वो एक तो दिखने में अच्छे होते हैं, क्वालिटी के मामले में बिल्कुल जीरो होते हैं, साथ ही साथ उनका जो सेफ्टी स्टैंडर्ड्स है वो बहुत कम होता है, बच्चों के लिए बिल्कुल भी हेल्दी नहीं है। इसके चलते मैंने खुद मेरे जो बहुत सारे क्लाइंट्स हैं मुरादाबाद में, मुरादाबाद आप लोगों को पता होगा यूपी में पड़ता है और वो एक हैंडीक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग का हब है। वहाँ से बहुत सारे टॉयज़ और बहुत सारे हैंडीक्राफ्ट आइटम लोग यूएसए और यूरोपियन कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट होता है। और अगर आप इस तरह के मैन्युफैक्चरिंग में हैं तो मैं आप लोगों को बता दूं 2025 2030 हमारे देश की जो लोकल मैन्युफैक्चर्ड टॉयज़ हैं जो कि ज़्यादातर लकड़ी से बनते हैं और बैम्बूज वगैरह से बनते हैं, उनकी डिमांड बहुत ज़्यादा यूएस मार्केट में और यूरोपियन मार्केट में बढ़ने वाली है, जिसकी आशंका ऑलरेडी जताई जा चुकी है। थिंक टैंक्स का भी मानना है कि यूएस और यूरोपियन मार्केट में इंडियन टॉयज़ का दबदबा रहने वाला है आने वाले सालों में। बट मेरे हिसाब से जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ना, ये जो toy manufacturing की टॉय मैन्युफैक्चरर्स जो हैं India में वो कहीं ना कहीं ज़्यादातर अनऑर्गेनाइज्ड है, यानी 90% टॉय मैन्युफैक्चरर्स जो है वो अनऑर्गेनाइज्ड हैं। तो उनको किसी तरह इन बेनिफिट्स को पहुंचा पाना और किसी तरह एक रीब्रांडिंग कर पाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रीब्रांडिंग के लिए भी India ने बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं और आगे जाके देखेंगे कि ये जो एक्सपोर्ट टोटल एक्सपोर्ट्स में है ना, वर्ल्ड के टोटल एक्सपोर्ट्स में India का शेयर बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है और टॉयज़ और हैंडीक्राफ्ट के मामले में India काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ने वाला है चाइना से।
तो ये पूरा का पूरा मेरा टेक था चाइनीज़ इंपोर्ट्स के ऊपर, चाइनीज toys import के ऊपर और इंडियन टॉयज़ एक्सपोर्ट के ऊपर। तो video कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। Video इन्फॉर्मेटिव लगा है तो video को लाइक कर दीजिए, चैनल पे अब तक बने हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस चैनल पर मैं इस तरह के वीडियोस लाता रहता हूँ रिलेटेड टू इंपोर्ट एक्सपोर्ट। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।